स्टूडेंट्स, जैसे कि कल हम अपने स्वर संधि किया था, जो संधि का पहला भेद है, और स्वर संधि में भी हमने दीर्घ संधि को पढ़ा था, जिसके हमने आठ नियम कल पढ़े थे। तो आज हम इसका दूसरा भेद गुण संधि उसके विषय में पढ़ेंगे। तो चलिए देखते हैं गुण संधि क्या होती है। जब अ आ के बाद ई ई आने पर, ए उ उ आने पर, ओ तथा री आने पर अर हो जाता है। यानी कि जो हमारा शब्द होता है उसमें अ आ जो हमारा पहला शब्द है उसका जो अंतिम वर्ण है, यदि वो ए और आ होता है तो उसके बाद इनमें से कोई सी भी ध्वनि आए, उसके बाद जो हमारा विकारित ध्वनि होगी वो अर हो जाती है। इसे हम नीचे डिटेल से देखते हैं। जैसे का जो हमारा पहला नियम है, अ जमा ई, यहाँ पे बहुत सारा देखिए दे रखा है, छोटी ई आ जमा ई फिर बड़ी ई ए। इस तरह का नियम नर जमा ईश, क्या बना? नरेश। कैसे बना? नर की जो हमारे पहले शब्द की अंतिम ध्वनि है वो अ है, और ईश शब्द में हमारे दूसरे शब्द की जो पहली ध्वनि है वो ई है, तो अ और ई मिलकर क्या बने? ए, नरेश। ठीक है, ऐसे ही राज जमा इंद्र, राजेंद्र, ए। परम जमा ईश्वर, परमेश्वर। महा जमा ईश, महेश। इस प्रकार अ के साथ और या आ के साथ छोटी ई या बड़ी ई का जब मेल होता है तो हमारी एक ही ध्वनि बनती है। अब है हमारा दूसरा नियम, अ आ जमा उ ऊ, क्या बनता है दोनों को मिलाकर? ओ। इसी प्रकार से अ आ जमा री क्या बन जाएगा हमारा? अर। चलिए देखते हैं। पर जमा उपकार, पर की जो हमारी अंतिम ध्वनि है वो क्या है? अ, और जो हमारा दूसरा शब्द है उसकी पहली ध्वनि उ, तो अ और उ को मिलाकर क्या बना? ओ, यानी कि परोपकार। सर्व जमा उदय, सर्वोदय। महाजमा उत्सव, महोत्सव। ऐसे ही गंगा जमा उर्मी, गंगोर्मी। सप्त जमा ऋषि, सप्त ऋषि। महाजमा ऋषि, महर्षि। तो ये हमारे दो नियम हुए, किस प्रकार ए बना और किस प्रकार ओ की ध्वनि बनी। और अब हम देखेंगे आगे अर की ऋषि, अर की ध्वनि देखते हैं हम आगे। अब है हमारा तीसरा पॉइंट, वृद्धि संधि। वृद्धि संधि में क्या नियम होता है? अ आ के बाद ए ए के मेल से ए और ओ ओ के मेल से ओ हो जाता है। इस संधि को वृद्धि संधि कहते हैं, यानी कि इसमें वृद्धि होती है, बढ़ जाती है। जैसे अ अ के बाद ए ए आया तो दोनों के मेल से हमारा जो है ए की ध्वनि बनेगी और ओ ओ के मेल से औ की ध्वनि। अब देखिए अपने नियम के अनुसार देखते हैं। पहले जैसे हमें दिया है अ अ जमा ए ए, यदि इन दोनों में से कोई भी एक ध्वनि होगी और बाद वाले दोनों में से कोई भी एक ध्वनि होगी तो हमारी ए की ध्वनि को प्राथमिकता मिलेगी। उसके बाद हमारी अ अ जमा ओ ओ, तो इसमें हमारी जो बड़े ओ की ध्वनि है उसे हम मानेंगे। यानी कि दोनों ही स्थिति में जो बड़ी ध्वनि है, बड़ा स्वर है, उसकी ध्वनि को माना जाएगा। जैसे लोक जमा ऐशना, लोकेशना, परम जमा ओज, पर मोच, सदा जमा एव, सदैव, महा जमा औषध, महौषध। ठीक है, ये थी हमारी वृद्धि संधि। यानी कि छोटी और बड़ी कोई सा भी स्वर हो, छोटी और बड़ी जब स्वर का आपस में मेल होगा तो जो ध्वनि होगी वो बड़ी स्वर की ध्वनि होगी, इसलिए इसे कहा जाता है वृद्धि संधि। अब है हमारी यन संधि। यन संधि का नियम क्या है? ई ई उ उ री के बाद भिन्न स्वर के मेल से इनके स्थान पर य, व और र हो जाता है। जैसे अब हम देखेंगे एग्जाम्पल्स। जैसे देखिए अति जमा अधिक, अति जमा अधिक में हमारी अति शब्द की जो पहला शब्द हमारी इसकी अंतिम ध्वनि क्या है? छोटे ई की मात्रा, छोटी ई। और दूसरे शब्द की प्रथम ध्वनि क्या है हमारी? अ, यानी कि ई और आ का मेल हुआ है। तो यहाँ पे कौन कौन सी ध्वनि हमारी बनी? अत्यधिक। अति जमा आचार, अत्याचार। इति जमा आदि, इत्यादि। नदी जमा आगम, नद्यागम। इसके बाद है हमारा सु जमा आगत, स्वागत। पितृ जमा आज्ञा, पित्राज्ञा। मातृ जमा आदेश, मात्रादेश। ठीक है, ये थी हमारे वृद्धि संधि और यन संधि। अब है हमारी अयादि संधि। अयादि संधि के अंतर्गत क्या होता है? ए ए ओ ओ के बाद भिन्न स्वर आने पर अय आय अव और आव हो जाता है। अयादि संधि में हमारा इन स्वरों के बाद भिन्न स्वर आ जाते हैं जब, तो अय आय अव और आव हो जाता है। जैसे हम देखेंगे चे जमा अन, चे जमा अन, तो हमारा शब्द क्या बनेगा? चयन। ये कैसे बना? जैसे हमारा देखिए पहले में ही जो दे रखा है ए जमा अ, ए जमा आ, दोनों को मिलाकर क्या बना? अय।
ठीक है तो अब हमने चे जमा अन, जब हमने वर्णों को जोड़ा तो क्या बना? चयन। ऐसे ही यहाँ पे हमारे पास ए की साउंड है, ए जमा अ, इससे क्या बना? आए। ठीक है, इससे क्या बना? आए। तो न जमा अक क्या बनेगा? नायक। ए और अ की ध्वनि मिलकर क्या बन जाएगी? नायक। अब है हमारा ओ जमा अव, इस ओ जमा अ, इन दोनों को मिला के क्या बनेगा? अव की ध्वनि। हमारा शब्द क्या है? पो जमा अन, पवन। इसी प्रकार नीचे ओ और अ को जोड़कर क्या बनेगा? आव। अब इससे बनने वाला शब्द देखेंगे हम, पो जमा अन, पावन। पो जमा अन, पावन। तो ये थी हमारी अयादि संधि। अब हमने अपनी स्वर संधि के जितने भी भेद थे पांचों, उन्हें समझा। पहला भेद दीर्घ संधि, गुण संधि, वृद्धि संधि, यण संधि और अयादि संधि। अब हमारे शेष रहते हैं व्यंजन संधि और विसर्ग संधि। व्यंजन संधि और विसर्ग संधि करने से पहले आप स्वर संधि के जितने भेद हैं इन्हें अच्छे से समझिए और अच्छे से इनके उदाहरण अपने पास लिखने की कोशिश कीजिए ताकि आपको ये संधियाँ जो हैं बहुत अच्छे से समझ में आए। आप इन संधियों को पढ़िए और नेक्स्ट क्लास में हम करेंगे व्यंजन और विसर्ग संधि।